आप लोग भी उन्हीं में से हैं जो अपने बालों को घना तो करना चाहते हैं, उसके लिए बहुत तरीके की चीज़ें यूज़ की हैं, लेकिन आपको बेनिफिट 1% भी नहीं मिला और हुआ यह है कि आपके बाल और भी ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। बालों को लंबा करने के चक्कर में आपने शैम्पू कई तरीके के यूज़ कर लिए, हेयर ऑयल आपने बहुत महंगे महंगे यूज़ कर लिए, लेकिन आपको बिल्कुल भी बेनिफिट नहीं मिल रहा है। यहाँ तक कि आप पार्लर जाके भी ट्रीटमेंट करवा लिए हैं, लेकिन आपको रिज़ल्ट नहीं मिला है और आपको उसका नुकसान ही हुआ है। अगर आप हेयर वॉश कर रहे हैं तो भी आपके बाल निकल रहे हैं, अगर आप कंघा कर रहे हैं तो भी आपके बाल निकल रहे हैं। यानी कि आपने जितने पैसे खर्च कर लिए बालों पर और कोई भी असर नहीं हो रहा है, तो आप आज का वीडियो आपके लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अपने बालों को वाकई में ही लंबा, घना, खूबसूरत बनाना चाहते हैं कम पैसों में, यानी कि कम बजट में, जो कि आपकी जेब पे बिल्कुल भारी ना पड़े, तो आप आज का वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिससे कि आपके बालों को धूप से भी बचाएगी, धूप से यानी कि जो बाल डैमेज हो जाते हैं उससे भी बचाएगी, साथ ही साथ आपकी जो चोटी है वो मोटी होगी, बाल आपके लंबे होंगे, घने होंगे, खूबसूरत होंगे। रेमेडी को आगे बताने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, वीडियो को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट हमने इसमें लिए हैं और जो भी इंग्रेडिएंट लिए हैं वो आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, अगर आपके बाल बहुत टाइम से ख़राब हैं तो आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि एक रात में सही हो जाएंगे, कुछ टाइम लगेगा। रेमेडी को बनाने के लिए आपको एक पैन लेना है और उसमें तकरीबन एक गिलास पानी डाल देना है और गैस को कर देना है ऑन, और गैस की फ्लेम को थोड़ा सा लो ही रखिए। उसके बाद आप इसमें एक कटोरी रख दीजिए, क्योंकि हमें एक तेल जो प्रेपर करना है वो डबल बॉयल प्रोसेस से ही बनाना है। अब उसके बाद इसमें हमें ऐड करना है कोकोनट ऑयल। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो भी तेल यूज़ कर रहे हैं आप वो तेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा है कोकोनट ऑयल, ख़ासतौर से गर्मियों के लिए। तो आपके बालों में चमक भी देगा और बालों की ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा है और ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता है। तो मैं यहाँ पर वन टाइम के लिए यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर तेल को ज़्यादा भी ले सकते हैं। पानी में देखिए उबाल भी आना शुरू हो गया है। जब ये तेल हल्का सा गर्म हो जाए इसके बाद हम इसमें इंग्रेडिएंट डालना शुरू करेंगे। अब हम सबसे पहले ले रहे हैं मेथी। मेथी बहुत टाइम से यूज़ होता आ रहा है हमारे बालों के लिए। अगर आप मेथी का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको आज से ही शुरू कर देना चाहिए। ये आपके बालों को लंबा, घना, मजबूत बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है।
उसके बाद हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं 1 चम्मच कलौंजी। अगर आपका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, बहुत ज़्यादा डैमेज बाल हो गए हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। सिर्फ 1 चम्मच आपको मेथी दाना लेना है और 1 चम्मच आपको कलौंजी लेना है और ये रेमेडी जो है आपके बालों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने बहुत महंगे महंगे तेल यूज़ कर लिए हैं ना, तो आप एक बार इस हेयर ऑयल को इस्तेमाल करके देखिए, आप यकीन नहीं मानेंगे कि इतना अच्छा आपको रिज़ल्ट देने वाला है ये, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। सिर्फ 5 से 10 मिनट लगेंगे, इसका जो ऑयल है वो थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, थोड़ा सा येलो येलो हो जाए, उसके बाद ही हमें गैस को बंद करना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। ठीक है, तो ये हमारा तेल जो है बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको गर्म तो लगा नहीं सकते हैं, जाहिर सी बात है जब ठंडा हो जाएगा तभी हमें अपने बालों में लगाना है। ठंड में क्या है, हम थोड़ा सा गुनगुना लगाते हैं, लेकिन गर्मियों में नहीं लगाते हैं। अब आप इसको या तो छान लीजिए, अगर आपको छानने का मन है तो छान लीजिए, नहीं छानना चाहते हैं तो वैसे भी मेथी दाना और कलौंजी नीचे बैठ जाती है, आप वो भी तेल लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर छान रही हूँ। अब इसमें आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस इसको आपको अपने बालों में अप्लाई करना है। कुछ लोग पूछते हैं कि गर्म तेल नहीं लगाते हैं, तो मैं आपको कभी नहीं बोलती कि गर्म तेल लगाइए। आप वीडियो को पूरा देखिए तो आपको पूरी जानकारी मिलेगी, लेकिन ये है ना कि आप भगा भगा के वीडियो देखते हैं तो कुछ चीज़ें आप जान पाते हैं, कुछ चीज़ें नहीं जान पाते हैं। फिर उसके बाद जो है आपको अपने बालों में अप्लाई करना है, अच्छे से स्कैल्प में लगाइए, पूरे बालों की लेंथ में लगाइए। अगर आप ये नाइट में लगाते हैं तेल तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले हैं, क्योंकि पूरी रात आपके बालों को पोषण मिलेगा। अगर आपको तेल लगाना नहीं पसंद है तो आप रात में लगाएं। अगर आप तेल लगा लेते हैं तो आप 2 या 3 घंटे भी रखेंगे तो काम हो जाएगा। ख़ासतौर से उनके लिए जो तेल बिल्कुल नहीं लगाते हैं तो वो नाइट में लगाएँ। और उसके बाद जो है माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर दें। आप अगर तेल लगाना पसंद करते हैं तो आप वीक में 2 बार लगाएं। अगर आपको तेल लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप ये कोशिश करें कि वीक में कम से कम 2 बार तो ज़रूरी लगाएं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आज का हेयर ऑयल पसंद आया होगा, बेनिफिट देगा आपके बालों में अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो। और अगर थोड़ा सा वीडियो यूज़फुल लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी।